नमस्कार दोस्तों, khortha class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। khortha का ये प्रैक्टिस सेट चल हम लोग पढ़ रहे हैं। एक सेट कल पढ़ा था, आज एक और सेट लेके आया हूँ। इसमें भी प्रीवियस ईयर्स के कुछ क्वेश्चंस हैं जो पिछले परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, वे सारे प्रश्न हैं। हम लोग देखेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे और अपनी तैयारी को जांचेंगे कि हमारी तैयारी कहाँ तक पहुँची है, किस स्तर पर है और कहाँ मेहनत करने की ज़रूरत है। चलते हैं सवाल की ओर। सवाल में बढ़ने के पहले आप जो सवाल जो पढ़ रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, तो उसको कमेंट कीजिए। आंसर, उसका जो आंसर होगा ना क्वेश्चन का, उसे कमेंट कीजिए। इससे मालूम चलेगा कि आपको उसका आंसर आता है कि नहीं आता है। मेरे आंसर बताने के पहले इसको आप टिक कीजिए, कमेंट कीजिए। आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं पहला सवाल क्या है हमारा। हमारा पहला सवाल है, डाह माने होवो है। डाह का मतलब क्या होता है? डाह का अर्थ क्या है? ईर्ष्या करेक, डहर रोकेक, गुमान करेक, बात बनवेक। आपको पता है डाह मतलब क्या होता है? एक नाटक था सुकुमार जी का लिखा हुआ, डाह, जिसका अर्थ होता है जलन, है ना, जलन, ईर्ष्या। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ईर्ष्या करेक, ईर्ष्या। अगला सवाल है, भाई बहन के प्यार के प्रतीक रूपे कौन पर्व मनवल जा है? भाई बहन के प्यार के प्रतीक के रूप में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है, कौन सा पर्व मनाया जाता है? ऑप्शन है जितिया, कर्मा, बावड़ी, अषाढ़ी। जितिया तो माँ करती है अपने बच्चों के लिए, कर्मा है ना, कर्मा है जो बहन करती है भाई के लिए, जिसमें जावा वगैरह का काम होता है, जो जावा उठाया जाता है, उसमें बालू नदी किनारे जाता है, पछिया लेके बालू देता है, उसमें कुल कुर्थी वगैरह क्या क्या लगाती है लड़की लोग, ये सब त्यौहार है। तो ये कर्मा हो जाएगा, जो भाई बहन के प्यार का प्रतीक है, कर्मा। अगला सवाल क्या है, डाह नाटक के भूमिका क्या लिखल हथ? डाह जो नाटक है उसका भूमिका कौन लिखा है? नाटक तो लिखे हैं सुकुमार जी, लेकिन इस नाटक का भूमिका कौन लिखा है? प्रीफेस। ऑप्शंस हैं शिवनाथ परमानिक, दिनेश दिनमणि, प्रभाकर महतो, ए के झा। थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है ये, और ये सवाल जो है ना पिछली परीक्षा में आ चुका है, शायद दो हज़ार सत्रह की परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है ये। इसका उत्तर होगा चार नंबर, ए के झा। ठीक है, क्या नाम होगा? ए के झा। डाह नाटक का जो भूमिका है उसे ए के झा जी ने लिखा है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
डाह नाटक के प्रकाशन बच्छर है। ये डाह नाटक जो है इसका प्रकाशन कब हुआ था, कब ये प्रकाशित हुआ था? ऑप्शंस 1990, 1991, 1992, 1993। बताइए इसका आंसर क्या होगा, कमेंट कीजिए। इसका उत्तर हो जाएगा 1992, 1992। 1992 में इसका प्रकाशन हुआ था, ठीक है, डाह नाटक का। अगला सवाल, डाह नाटक के नाटककार के हथ? इस नाटक के नाटककार कौन है, मतलब इन, इसको किसने लिखा है? ये सिंपल सवाल है, अभी बताया मैंने। ऑप्शन देख लीजिए, सुकुमार, ए के झा, संतोष महतो, पंचम महतो। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? एक नंबर सुकुमार। डाह नाटक को सुकुमार जी ने लिखा है। अगला सवाल, khortha निबंध किताब में कई गो निबंध संकलित है? khortha निबंध जो किताब है, khortha निबंध किताब का नाम ही है khortha निबंध, उसमें निबंध कितना संकलित है, कितना निबंध है उसमें? khortha निबंध किताब में कितने निबंध हैं, इसके लेखक कौन है, सवाल आगे आएगा। फिलहाल ऑप्शन है 10 गो, 12 गो, 14 गो, 20 गो। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? 2 नंबर, 12 गो। इसमें कुल 12 निबंध हैं, है ना। khortha निबंध जो किताब है उसमें कुल 12 निबंध संकलित है। चलते हैं अगले सवाल की ओर। बरवा अड्डा अखैबोर केकर ऊपर लिखल गेल है? ये जो संस्मरण है ये बरवा अड्डा अखैबोर, ये किन पर लिखा गया है, ठीक है, इसके कैरेक्टर कौन है? ऑप्शंस हैं श्रीनिवास पानूरी, भुवनेश्वर दत्त शर्मा, राधा कृष्ण, शिवनाथ परमानिक। बोलिए इसका आंसर क्या होगा? आपने पढ़ा है ये। देखिए CGL का जितना भी सिलेबस है ना, वो सारा वीडियो जो है प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, सारा वीडियो। नहीं देखा है, कुछ छूट गया है तभी भी देख सकते हैं, अभी समय है आपके पास। साथ ही उत्पाद सिपाही के लिए भी कुछ वीडियोस अपलोड हो चुके हैं और बाकी भी प्रोसेस में है, वो सब भी आने वाले दिनों में आपको वहाँ देखने को मिलेंगे। khortha का स्पेशल। इसका उत्तर क्या हो जाएगा 7 नंबर का? इसका उत्तर हो जाएगा श्रीनिवास पानूरी। बरवा अड्डा खैबर लिखा गया है श्रीनिवास पानूरी जी के ऊपर, क्योंकि इनका घर जो है ना बरवा अड्डा में है। ये बरवा अड्डा कहाँ है? धनबाद में है। बरवा अड्डा धनबाद में है, यहीं पे इनका घर है, ठीक है, इसीलिए कहा गया है बरवा अड्डा अखैबोर। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। हमारा अगला सवाल है, उड़ी गलक फुलवा रह गलक बास, उड़ी गलक फुलवा रह गलक बास संस्मरण के लेखक क्या है? देखिए इसमें लेखक पूछा गया है, पिछला सवाल में किस पर लिखा गया था वो पूछा गया है, और इसमें लेखक पूछा गया इसमें किसने लिखा है, ये किस पर लिखा गया है वो नहीं पूछा है। अगर एक सवाल पूछ दूं मैं कि बरवा का अखय बोर कौन लिखे हैं, तो उसका जवाब क्या होगा, कमेंट कीजिए आप। इसका देखिए आठ नंबर का, इसका ऑप्शन है शांति भारत, गोविंद महतो जंगली, परितोष कुमार प्रजापति, गिरधर गोस्वामी। इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा गोविंद महतो जंगली। ठीक है, उड़ी गलक फुलवा रही गलक बास, ये इसके लेखक हैं गोविंद महतो जंगली। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नौ नंबर, डाह नाटक के मुख्य जनी पात्र के नाम है। डाह नाटक जो है उसमें मुख्यतः दो लेडीज हैं, ठीक है, दो ही हैं जो कि स्त्री पात्र हैं, लेडीज कैरेक्टर हैं, एक रचना एक भावना। अरे बता दिया मैंने, खैर अभी भी ऑप्शन है, ये फिफ्टी फिफ्टी हो गया, मतलब ये दोनों ऑप्शन बाहर निकल गया, अब ये दो बचा। डाह नाटक के मुख्य जनी पात्र के हैं भावना, रचना, सुमन, कामना। तो ये तो निकल गया, मैंने बोल दिया अभी। इन दोनों में से क्या होगा, इन दोनों में से क्या होगा बताइए। केबीसी का फिफ्टी फिफ्टी हो गया ये। इसका सही उत्तर होगा रचना। ठीक है, रचना होगा, मेन कैरेक्टर रचना थी, विवेक की पत्नी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला सवाल दस नंबर, दार्जिलिंग और गंगटोक की यात्रा केकर लिखल लागई। ये जो yatra britant है, yatra britant, इसका लेखक कौन है? दार्जिलिंग और गंगटोक की यात्रा बताइए तो कौन है? ऑप्शन है आपके सामने डॉक्टर चतुर्भुज साहू, गोविंद महतो जंगली, शिवनाथ परमानिक, सुकुमार। इसका सही जवाब हो जाएगा एक नंबर, डॉक्टर चतुर्भुज साहू। ठीक है, बहुत ही बढ़िया ये लिखे हैं, काफ़ी लंबा चौड़ा लिखे हैं, वीडियो पढ़ा है आप लोगों ने, बहुत ही लंबा चौड़ा yatra britant लिखे हैं ये, कहाँ कहाँ गए, कैसे कैसे गए, क्या क्या दिक्कत हुआ, सारी बातें बताए हैं दार्जिलिंग और गंगटोक यात्रा का, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। संतोष कुमार महतो का जन्म तिथि है। संतोष कुमार महतो, हम लोगों ने क्या पढ़ा है इनका, इनका कौन सा बुक या कहानी है जो हमारे सिलेबस में है? एक मौनी फूल, है ना।
एक मौनी फूल। ये है हम लोग के सिलेबस में CGL का, संतोष कुमार महतो जी का। तो इनका जन्म तिथि कब है, इनका जन्म कब हुआ था संतोष कुमार महतो जी का? 2 सितंबर 1930, 4 अक्टूबर 1932, 2 सितंबर 1932 या 5 अगस्त 1933। ये चार ऑप्शंस हैं, चारों में सही जवाब क्या है? मैं फिर बता रहा हूँ, ये सारे सवाल जो है ना पिछले परीक्षाओं में आए हुए हैं। इसका मतलब है कि ऐसे सवाल इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। यहाँ जो मिल रहा है आपको क्वेश्चन ना, हो सकता है इससे अलग पूछ सकता है जो भी आपके राइटर हैं आपकी किताब में आए हैं। खास करके इधर जो नया किताब khortha गद्य पद्य संग्रह आ गया, नहीं सॉरी क्या नाम उसका नाम है, khortha साहित्य की अन्य विधाएं, उसमें उसमें बहुत सी ऐसी कहानियाँ हैं और चीज़ें हैं जिसमें अलग अलग लेखक का जिक्र हुआ है, तो हो सकता है उनका भी पूछ सकता है आपसे, उनके बारे में भी जानना पड़ेगा। थोड़ा सिलेबस बड़ा है, एक्चुअली बड़ा है। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा 2 सितंबर 1930, ठीक है। संतोष कुमार महतो जी का जन्म हुआ था 2 सितंबर 1930 को। अगला सवाल, काड़ा के स्त्रीलिंग रूप है, काड़ा के स्त्रीलिंग रूप है क्या होगा? काड़ा का स्त्रीलिंग रूप, ऑप्शंस काड़ी, भैंस, कड़रू, पड़ीका, पड़िका, ठीक है। तो देखिए काड़ी कुछ नहीं होता है, सिंपल आप बोल सकते थे काड़ा का काड़ी हो जाएगा, नहीं, काड़ी कुछ नहीं होता है, भैंस होता है, है ना। काड़ा मतलब क्या होता है? भैंसा, भैंसा, काड़ा रहता है ना, काला वाला जी, काला काला नहीं रहता है। और ये होता है भैंस, बहुत कोई इसको महिष भी कहते हैं, महिष, है ना, भैंस को बहुत कोई महिष भी कहता है। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? इसका जवाब हो जाएगा भैंस, ठीक है। काड़ा का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा? भैंस, ठीक। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। सब टाई चलो है के लिखबैया के हथ, सब टाई चलो है के लिखबैया के हथ, कौन है लेखक इसके? सब टाई चलो है, क्या है ये? निबंध है एक, है ना, सब चलता है। संतोष महतो, बी एन ओहदार, शिवनाथ परमाणिक, विनोद कुमार, चार ऑप्शन हैं, चारों में से सही जवाब क्या होगा बताइए आप। इसका सही जवाब हो जाएगा 2 नंबर, डॉक्टर बी एन ओहदार, ठीक है, डॉक्टर भोगनाथ ओहदार, सब टाई चलो है। अगला सवाल, कुम्हार के स्त्रीलिंग रूप है। कुम्हार, कुम्हार क्या करता है? जो मिट्टी के बर्तन बनाता है, खपड़ा बनाता है, घड़ा बनाता है, उससे कुम्हार कहते हैं हम लोग। इसका स्त्रीलिंग रूप क्या होगा, फीमेल वर्जन क्या होगा? कुम्हराइन, कुम्हारिन, कुम्हरी, कोई नहीं। चार ऑप्शन हैं, सही जवाब क्या होगा बताइए, कमेंट कीजिए।
इसका सही जवाब हो जाएगा कुम्हारिन। ठीक है, कुम्हार का कुम्हारिन, ध्यान दीजिएगा, क्या होगा? कुम्हारिन। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए अगला सवाल 15 नंबर। अरे रिपीट हो गया क्वेश्चन ये, चलिए कोई बात नहीं, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, यहाँ कुछ और होना चाहिए था। दार्जिलिंग और गंगटोक यात्रा के लिख, के लिखल हत, इसके आंसर ये होगा डॉक्टर चतुर्भुज साहू। क्वेश्चन रिपीट हो गया ये। आगे बढ़ते हैं। हमनी काल ओकर बरियात जीबै, एकर में समूहवाचक संज्ञा की है? हम लोग कल बारात जाएंगे, है ना। हमनी काल ओकर बरियात जीबै, हम लोग कल उसका बरियात जाएंगे, बारात जाएंगे। इसमें समूहवाचक संज्ञा कौन सा है? हमनी, कायल, बरियात या ओकर। इन चारों वर्ड में किस वर्ड से समूहवाचक का बोध होता है, बताइए। बरियात, बारात, है ना। आखिर बारात जाएंगे तो अकेले तो जाएंगे नहीं, सब मिल के साथ में जाएंगे, एक समूह में जाएंगे, झुंड में जाएंगे, तो ये हो जाएगा इसका सही जवाब। ठीक है, ये समूहवाचक संज्ञा हो जाएगा बरियात, बारात। अगला सवाल, पारसनाथ के की कहबै? पारसनाथ को क्या कहा जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा, कारक, क्रिया या समूहवाचक संज्ञा? बताइए, पारसनाथ को क्या कहा जाएगा? इसको कहा जाएगा व्यक्तिवाचक संज्ञा। ठीक है, व्यक्तिवाचक संज्ञा। पहाड़ है, है ना पारसनाथ, ये पहाड़ है एक, इसके आंसर हो जाएगा 1 नंबर व्यक्तिवाचक संज्ञा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, सवालक सर्वनाम की हतै? सवाल का, क्वेश्चन का, इसका सर्वनाम क्या होगा? सर्वनाम क्या होता है? जो संज्ञा के बदले जिसका प्रयोग होता है। ठीक है, तो सवाल के बदले क्या प्रयोग होगा? जब सवाल हम कुछ करते हैं, पूछते हैं, तो क्या क्या इस्तेमाल होता है? ऑप्शंस क्या, की, का है, ई सब है, है ना। जैसे कि पूछा, हम बताएं आपको, क्या लागे रे, मैंने कौन हो रे, की करे हैं रे, क्या कर रहे हो, काहे जी में तो हुआ, तुम वहाँ क्यों जाएगा। ठीक है, ये सारे जो है ना सवाल वाले सेंटेंस हैं उसके पहले में आते हैं और सेंटेंस को जन्म देते हैं, क्वेश्चन को जन्म देते हैं। ठीक है, इसीलिए इसका उत्तर हो जाएगा 4 नंबर, ये सब है। ये सभी चीज़ें जो हैं सवाल का सर्वनाम है। अगला सवाल क्या है? सर्वनाम के कई गो भेद बतवल गया है khortha में। khortha में सर्वनाम का कितना भेद बताया गया है, कितना भेद है सर्वनाम का? 4, 5, 6, 7। इस चारों ऑप्शंस में से सही ऑप्शन क्या होगा बताइए, कमेंट कीजिए। खाली देखनी देखिए मत।
इसका सही उत्तर हो जाएगा 3 नंबर, छः भेद। सर्वनाम का छः भेद है। कितना है? छः भेद। ठीक है, चलिए आगे। नचनी के पुल्लिंग की हतै, इसका जवाब तो हम आपसे चाहेंगे। नचनी, नचनी कौन होता है? एक फीमेल है जो कि नाचती है, उसे नचनी कहते हैं। इसी का मेल क्या होगा, पुल्लिंग क्या होगा, नचनी का पुल्लिंग क्या होगा? ऑप्शंस नचधारी, नचना, नेटुआ, सभे। बताइए, आपको समय दिया हम उसमें 10 सेकंड का, जवाब दीजिए इसका। नचनी के पुल्लिंग की हतै, देखिए इसका उत्तर हो जाएगा नचधारी। ठीक है, क्या होगा? नचधारी। नचनी का पुल्लिंग हो जाएगा नचधारी, सभे नहीं होगा, है ना, ये नहीं होगा, ये होगा नचधारी। आगे बढ़े हम लोग। कन्याएं क्या पुल्लिंग की हवो है? कन्याएं बताएंगे अभी, ठीक है। ऑप्शन है कनुआ, काना, बोर, जोर। ये कन्या क्या होता है पहले ही समझ लीजिए। ये कन्या क्या होता है? दुल्हन, शादी होती है तो वहाँ दूल्हा दुल्हन होते हैं, तो ये दुल्हन को कन्या कहा जाता है ना, दुल्हन है। जब लेडीज़ को कन्या कहा गया, फीमेल को कन्या कहा गया, तो जो मेल है उसे क्या कहा जाता है? दूल्हा दुल्हन, या दुल्हन तो है नहीं, बौर है ना, बौर कन्याएं। क्या कहते हैं? बौर कन्याएं। सुबह सुबह जब बारात लौट के आता है, शादी होके आता है, तो सब कहता है बौर कन्याएं आय गेलो, है ना, बौर कन्या आय गेलो मतलब दूल्हा दुल्हन आ गए। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? 3 नंबर, बौर। अगला सवाल, प्रथम पुरुष ककरा कहल जा है? देखिए फर्स्ट पर्सन है ना, प्रथम पुरुष किसको कहा जाता है? बात सुने वाला के, बात करे वाला के, जकर ले बात करे, सभे। प्रथम पुरुष किसको कहा जाता है? बात सुनने वाला को, बात करने वाला को, इसके लिए जिसके बारे में बात किया जाए उसे, या सभी को? तो आपको पता होना चाहिए first person, second person, third person. First person जो बात बोलता है, सेकंड पर्सन जो बात को सुनता है, और थर्ड पर्सन जिसके बारे में बोला जाता है। ठीक है, तो ये हो जाएगा फर्स्ट, ये हो जाएगा सेकंड, ये हो जाएगा थर्ड। तो हमारा उत्तर क्या होगा? बात करने वाला। ठीक है, जो बात करता है वो होगा प्रथम पुरुष, फर्स्ट पर्सन। अगला सवाल, कौन वाक्यटा वर्तमान काले है? यहाँ पे जो वाक्य लिखा गया है 3 गो, आ, इसमें से कौन सा वाक्य है जो वर्तमान काल में है? क्या ये तीनों, तीनों में से कोई एक है या फिर ये तीनों ही वर्तमान काल में है? बताना है आपको। और आपका ऑप्शन है ओ लिख रहल हो, ओ लिखलो, ओ लिखतो, ई सभे।
देखिए ये जो है ना, इसमें तीनों काल का सेंटेंस है, तीनों काल का सेंटेंस है, मतलब ये नहीं होगा, ठीक है। ये आपका रह गया वो लिख रहा हो, मतलब वो लिख रहा है अभी, वो लिख लो, वो लिख चुका है। वो लिख तो मतलब वो लिखेगा, आने वाले समय में वो लिखेगा, ठीक है, समझिए बात को। इसका उत्तर हो जाएगा तो एक नंबर, है ना। वो लिख रहा है अभी, वो कंटिन्यू है, लिख रहा है, वो वो अभी लिख रहा है, ये वर्तमान काल में है, ये भूतकाल में है और ये भविष्य काल में है। लिख तो लिखेगा। अगला सवाल, वो रोटी खैतै कौन काले है? वो रोटी खैतै, वो रोटी खाएगा, किस काल में है? हिंदी बोल दी, समझ गए ना कि किस काल में होगा। वो रोटी, वो रोटी खाएगा, समझ गए आप, ये भविष्य काल में है। लेकिन khortha के केस में थोड़ा अंतर हो जाता है। अगर इसको समझ, समझ गए इसको आप तब तो ठीक है, और नहीं समझे तो थोड़ा दिमाग खराब करेगा आपका, है ना। वो रोटी खाता है मतलब वो रोटी खाएगा, इसका उत्तर होगा भविष्य काल, ठीक। अगला सवाल, khortha काल में कई गो भेद है? khortha में, सॉरी, khortha में काल के कई गो भेद है? khortha व्याकरण में, khortha ग्रामर में काल का कितना भेद बताया गया है? दो, तीन, चार, पाँच। देखिए काल है ना, काल आप khortha पढ़िए चाहे हिंदी पढ़िए चाहे अंग्रेजी पढ़िए, आपको उसका भेद तीन ही मिलेगा, वर्तमान, भूत, भविष्य, इससे ज़्यादा किसी में नहीं है, तो इसमें भी नहीं होगा, इसका भी यही जवाब होगा तीन, ठीक है। ये था कुछ सवाल, पच्चीस क्वेश्चंस। Thanks for watching, उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा। क्वेश्चन का कैसा सिलेक्शन था बताइएगा। और सेट थ्री अभी इसमें बहुत सारे सेट हम लोग करने वाले हैं, ठीक है, कंटिन्यू रहेगा सेट, ये, ये बंद नहीं होगा। देर सवेर आएगा, सुबह का आए, शाम को आए, रात को आए, लेकिन ये पर डे, लगभग पर डे अप्रोक्स बताएंगे, पूरा वादा नहीं करेंगे, आ जाएगा आपका। और तैयारी करते रहिए, ठीक है। साथ में उत्पाद सिपाही का भी क्लास चालू चल रहा है, तो उसका भी वीडियोज़ अपलोड होगा, ठीक है। इसको यहीं रखते हैं, पढ़िए, तैयारी कीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।